Hello friends, welcome to Beena's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं चने की दाल की बहुत ही टेस्टी सा snacks की रेसिपी। इस snacks को आपने पहले कभी नहीं खाया होगा, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। एक बार आप इसे ज़रूर बना करके ट्राई करें। फ्रेंड्स, इस snacks को बनाने के लिए हमने यहाँ पे चने की दाल ली है। वन फोर्थ कप हमने चने की दाल लिया था, जिसे कि हमने दो बार पानी से अच्छी तरह से धो करके चार से पाँच घंटे के लिए सोक कर लिया था। चने की दाल को हमने मिक्सर जार में डाल लिया है और अब हम यहाँ पे एक कच्चा आलू को छील करके काट के मिक्सर जार में डाल लिया है और चलिए अब इसका हम पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं, इसे हमने अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है और इस पेस्ट को अब हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अब हम इसमें डाल लेते हैं एक चम्मच बेसन। बेसन से इसमें काफ़ी अच्छा बाइंडिंग आएगा। तो इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये जो हमारा snacks बन के तैयार होगा ना, वो बाहर से काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी होता है और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है। इसे आप शाम के चाय के साथ बना के खा सकते हैं। इसे हमने मिला लिया है। अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स भी डाल लेते हैं। आधा छोटा चम्मच जीरा हमने डाल लिया है। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डाल लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्याज। फ्रेंड्स, इसमें प्याज का जो टेस्ट है ना, वो बहुत ही अच्छा आता है। तो इसमें हमने एक कटी हुई हरी मिर्च, एक कटा हुआ प्याज डाल लिया है, कटा हुआ धनिया का पत्ता डाल लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप चाहे तो हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। तो इसे अब अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं। आप चाहे तो इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं और इसे इस तरह से अच्छी तरह से आप मिक्स कर लें और इसे हम छोटा-छोटा पोर्शन उठा करके इसमें ऑयल में इसे फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब इस तरह से हमने छोटे-छोटे पोर्शन उठाने हैं और गर्मा-गर्म ऑयल में इस तरह से डालते जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े पोर्शन्स हमें नहीं डालने हैं, मीडियम साइज़ या छोटे साइज़ का आप इसमें ये पोर्शन्स को डालते जाएं, जिससे ये जो पकौड़े बनके तैयार होंगे ना, वो काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। और एक तरफ से जब ये पकने लग जाएगा तभी हमने इसे पलटा है। अलटते पलटते बिल्कुल अच्छा क्रिस्प होने तक इसे हमने फ्राई किया है। ये देखिए फ्रेंड्स, सामने से इसका कलर कितना अच्छा आया है और एक बाहर से कितना कुरकुरा सा बन के तैयार हुआ है। और इसे अब हम तोड़ के भी देखेंगे अंदर से ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। तो ये फ्रेंड्स, हमारे चने की दाल और आलू का जो pakoada है वो बनके तैयार है। बिल्कुल नई सी रेसिपी है, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट हमारा ये snacks बनके तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये चने की दाल से बनने वाली snacks की रेसिपी? अगर आपको ये snacks की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.